श्री शिवाय नमस्तो प्यम भगवान भोले नातने प्रह्म पुत्तर सनत कुमार को शावन मा के नाग पंचमी वरत का महत्यम बताया था आज के इस पंदरवे अध्याय में हम स्वेम भगवान शिवद्वारा सावन में किये जाने वाले सुपोधन शष्टी वरत तथा अर्क विवाविदी की बारे में संपून जानकारी जानेंगे तो आईए पंदरवा अध्याय शुरू करते हैं सनत कुमार बोले हे देवेश मैंने नागो का यह आश्च्रिय जनक पंचमी वरत सुन लिया अब आप बताए कि शष्टी तिथी में कौन सा वरत होता है और उसकी विधी क्या है इश्वर बोले हे विपेंदर शावन मास के शुकल पक्स में शष्टी तिथी को महामरत्यू का नाश करने वाले सुपोधन नामक शुब वरत को करना चाहिए शिवाल्य में अथ्वा घर में ही प्रियतन पुर्वक शिव का पूजन करके सुपोधन का नवैत्य उन्हें विधी पुर्वक अरपन करना चाहिए इस वरत के साधन में आमर का लवन मिलाकर शाक और अनेक पदार्थों के नवैत्य अरपित करे साथ ही ब्रहमन को वायन प्रदान करे जो इस विधी से व्रत करता है उसे अनन्त्पुन्य मिलता है इस प्रकार इस प्रकरण में लोग एक प्राचिन कहाने सुनाते हैं जो इस प्रकार से है प्राचिन समय में रोहित नाम का एक राजा था काफी समय बीदने के बाद भी उसे पुत्तर रतन की प्राप्ति नहीं हुई तब पुत्तर की अभिलाशा में उस राजा ने अत्यन्थी कठोर्तब किया ब्रह्मा जी ने राजा से कहा तुम्हारे प्रारप्त में पुत्तर नहीं है तब भी पुत्तर की लालसा में वहे राजा अपनी तपश्चा से जरा भी विचलित नहीं हुआ इसके बाद राजा तपश्चा करते करते संकट ग्रस्त हो गए तब ब्रह्मा जी पुनह प्रकट हुए और कहने लगे मैंने आपको पुत्र का वर्दो दे दिया है लेकिन आपका यह पुत्र अलपायू होगा तब राजा तथा उनकी पतनी ने विजार किया कि इससे राने का बांजबन तो दूर हो जाएगा संतान हिंता की निंदा नहीं होगी कुछ समय बीच जाने के बाद ब्रह्मा जी के वर्दान से उन्हें पुत्र प्राप्ती हुई राजा ने विधी पुरुवक उसके जाद करम आदी सभी संसकार किये दक्षिन नामक वाली उस रानी वर राजा ने अपने पुत्र का नाम शिवदत रखा उचित समय आने पर भेविच चित वाले राजा ने पुत्र का यगोपवित संसकार किया किन्तु राजा ने उसकी मरत्यू के भैसे उसका विवान नहीं किया तदंतर सौलवे साल में उन्हा पुत्र शिवदत मरत्यू को प्राप्त हो गया तब ब्रह्मचारी की मृत्यों का स्वन करते हुए राजा को बहुत चिंता होने लगी कि जिन लोगों के कुल में कोई ब्रह्मचारी मर जाए तब उनका कुल खतम हो जाता है और वहाँ ब्रह्मचारी भी दुर्गती में पढ़ जाता है सन्नत कुमार बोले, हे देव देव, हे जगनात, इसके दोश निवारन का उपाए है या नहीं, यदि उपाए है तो अभी बताए, जिससे दोश की शांती हो सके इश्वर बोले, यदि कोई सनातक अथ्वा ब्रह्मचारी मर जाए तो आर्क विधी से उसका विवा कर देना चाहिए, इसके बाद उन दोनों ब्रह्मचारी तथा आग को परस पर संयुक्त कर देना चाहिए अब अर्क विवा की विधी कहते हैं, म्रतक का गोत्र, नाम, आदी लेकर देशकाल का उचान करके कहें कि मैं म्रत ब्रह्मचारी की दोश निवारन हे तो वैसर्गिक वरत करता हूं सर्वप्रथम सुवन से अभ्युदिक करके अगनी स्थापना कर आघार हूं करके चारो व्याहरतियों ओम भुह, ओम भुह, ओम स्वाह, ओम महा से हवन करना चाहिए इसके बाद वरत अनुस्ठान की उत्तमफल के निमित वरत पती अगनी के संपाद नार्थ विश्व देवों के लिए गरत की आहुति डालें उसके बाद स्विष्ट गरत होम करके अवशिष्ट होम संपन करें पुनह देशकाल का उच्चान करके इस प्रकार बोलें मैं अर्क विवहा करूंगा उसके बाद सुवन से अभ्युदै क्रत्य करके अर्क शाखा तथा मृत्त की दे को तेल तथा हल्दी से लिप्त करके पीले सूप से वैस्ठित करें और पीले रंगे दो वश्टरों से उन अगरी के लिए अज्य होम करें उसके बाद चारों व्या हरतियों से ओम भुवहा ओम स्वाह ओम महा ब्रहस्पति तथा कामदेव के लिए आखूति प्रदान करें पुनेगरत से स्विष्ट कृत होम करके समकून हवन करक करम समापन करें उसके बाद आग की डाली तथा मृतक के सव को विधी पुर्वक जला दें मृतक अथ्वा, मृयमान के निमित 6 वर्षतक इस वरत का अनुस्ठान करना चाहिए इस अवसर पर 30 ब्रह्मचारियों को नवीन कौपिन वस्तर प्रदान करना चाहिए और हस्त प्रमान अथ्वा, कान तथा लंबाई वाले दंड तथा क्रिशन, मर्ग चर्म भी प्रदान करन चाहिए इस विधान से वरत करने पर कोई भी विगन नहीं होता है इश्वर बोले ब्रह्मणों से यह सुनकर राजा ने मन में विचार किया कि यह अर्क विवातों मुझे गौन प्रतीत होता है, मुख्य नहीं क्योंकि कोई भी वैक्ति मरे हुए को अपनी कन्या नहीं देत उस नगर में एक ब्राह्मन था उस समयवे किसी दूसरे नगर में गया हुआ था उसके एक सुन्दर पुत्री थी जिसकी माता के मृत्यू पहले ही हो चुकी थी ब्राह्मन की दूसरी भी पतनी थी जो ब्राहमन की पुत्री के प्रती बुरे विजार रखती थी तथा दुस्ट मनवाली थी कन्या दस वर्ष की थी तथा दीन थी और अपनी सोतेली माता के अधीन थी अतहा सोतेली माता ने द्वेश्ट था अत्यधिक धन के लालच में एक लाख मुद्रा लेकर उस कन्या को मुरतक राजकुमार के लिए दे दिया कन्या को लेकर राजा के लोग नदी के तट परशंचान भूमी में राजकुमार के पास ले गए और शव के साथ उसका विभा कर दिया इसके बाद विधान पुरुवक शव के साथ कन्या का योग करके जब वे जलाने की तयारी करने लगे तब उसकन्या ने पूछा हे सज्जनों आप लोग यह क्या कर रहे हैं तब वे सभी दुखित मन से कहने लगे कि हम लोग तुमारे इस पती को जला रहे हैं इस पर भैबीत होकर बालसो भाव के कारण रोती हुई उस कन्या ने कहा आप लोग मेरे पती को क्यों जला रहे हैं मैं जलाने नहीं दूँगी आप लोग सबी यहां से चले जाएए मैं अकेली ही यहां बैठी रहूंगी और जब यह उठेंगे तब मैं अपने पती देव के स चली जाएंगी उसका हट देखकर दया के कारण दीन चित वाले कुछ भाग्यवादी व्रद्य जन कहने लगे अहो होनहार भी क्या होता है इसे कोई भी नहीं जान सकता दीनों की रक्षा करने वाले तथा किरपालो भगवान ने ना जाने क्या करेंगे सौत की पुत्री का भाव रखने की कारण सोतेली माता ने इस कन्या को बेचा है अतह संबव है कि भगवान इसके रक्षक हो जाए अतह हम लोग इस कन्या को वह इस शव को नहीं जला सकते इसलिए सभी को अच्छा लगे तो हम लोगों को यहां से चले जाना चाहिए बरस प जानती हुई भैसे व्याकुल वह कन्या एक मात्र शिव तथा पार्वती का स्मन करती रही उस कन्या के स्मान करने से सब कुछ जानने वाले तथा दया से पून रध्य वाले शिव पार्वती शिग्र ही वहां आ गये नंदी पर विराजमान उन तेज निधांश पार्वती को देख कर उन देवों का ना जानती हुई भी उस कन्या ने प्रत्वी पर दंड की भाती पढ़कर प्रणाम किया तथा उसे आश्वासन प्राप्त हुआ कि पती से तुम्हारे मिलने का समय अब आ गया है तब कन्या ने कहा कि मेरे पती अब जीवित नहीं होगे उसके बालवस भाव से प्रसन्न तथा दयासे परिपूंश्य पार्वती ने कहा कि तुम्हारी माता ने सुपोदन नामक वरत किया था उस व्रत का फल संकल्प करके तुम अपने पती को प्रदान करों। तुम कहो की मेरी मात्या की द्वारा जो सुपोदर नामक व्रत किया गया था उसके प्रभाव से मेरे पती जेवित हो जाए। तब कन्या ने वैसा ही किया और उसके पण्याम से रूप शिवदत जेवित अंतरधान हो गए तथा तब शिवदत ने उस कन्या से पूछा तुम कौन हो और मैं यहां कैसे आ गया। तब उस कन्या ने उसे व्रतांत सुनाया और रात हो गई। प्राते होने पर नदी के तट पर गए। लोगों ने राजा को वापस आकर कहा कि हे राजन आपका पुत पुत्रवे पुत्रवधू नदी के तट पर स्तित हैं। विश्वस्त लोगों से यह बात सुनकर राजा बहुत खुश हुए। वह हर्ष भेरी बजवाते हुए नदी के तट पर गया। सभी लोग प्रसन्न होकर राजा की प्रसंसा करने लगे। वह बोले हे राजन मृत् इस पर राजा पुत्रवधू की प्रसंसा करने लगे और बोले कि लोग मेरी प्रसंसा क्यों कर रहे हैं। प्रसंसा के योग्य तो यह बदू है। मैं तो भाग्य हीन तथा अदम हूँ। धन्य और सो भाग्य शालिनी तो यह मेरी पुत्रवधू है। क्योंकि इसी के पु प्रवेश्ट ब्रामनों का पूजन किया और ग्राम से बाहर लेज जाए गए मृत व्यक्ति के पुनह ग्राम में परवेश कराने से संबंदित शांती की विदी को ब्रामनों के निर्देश पर विधिय पुरुवक संपन्न किया हे वत्स इस प्रकार मैंने आप से यह सुबोधन नामक वरत कहा इसे 5 वरस तक करने के अनंतर उध्यापन करना चाहिए पारवति तथा शिव के प्रतिमा का प्रदी दिन पूजन करना चाहिए और प्रातयकाल आम के पल्लवों के साथ चरू का होम करना चाहिए, साथ ही नवैद्ध तथा वायन अरपित करने चाहिए मनुष्य यदि वरत की बताई गई इस विदी के अनुसार आचरन करें तो वहत दिर्ग जीवी उत्तर प्राप्त करके मृत्यों के बाद शिवलोग जाता है इस प्रकार शुरी सकंद पुरान के अंतरगत ईश्वर सनत कुमार समवाद में शावन मास महात्यमें सुकोधन शस्टी वरत कथन नामक पंदरवा अध्याय पून हुआ हर हर महादेव जै शिव शम्भू अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को जादा से जादा लाइक और शेयर करें और हाँ अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और हाँ कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूले वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद